Welcome students, तो आज फिर से हम complex integration में ही कुछ आगे नई चीज़ें सीखेंगे। तो देखिए, जब भी हम किसी भी फंक्शन का हमको integration चाहिए होता है तो हमें क्या होता है, हमको जो पाथ होता है, एक पाथ ऐसा है कि जिसको हमको काफ़ी उसकी ज़रूरत पड़ती है। दो तरह के पाथ लेंगे हम। सबसे पहला पाथ जो रहता है हमारे पास, एक सर्कल रहता है जिसका सेंटर ओरिजिन होता है और उसका रेडियस जो होता है हमारे पास आर होता है। ओके, तो इस सर्कुलर पाथ की हमारे पास हमको एवरी टाइम नेसेसरी, मतलब कि ज़रूरत हमको पड़ती रहती है complex analysis में। ओके, तो contour integration निकालने के लिए हमें इसकी पैरामीट्रिक फॉर्म को निकालना पड़ता है। ओके, तो उसके लिए पैरामीट्रिक फॉर्म, अगर हम इसकी सिंपल फॉर्म देखें तो जो ये कर्व है हमारे पास वो कैसे रिप्रेजेंट होगी हमारे पास, ये होगा कि वो सभी कम्प्लेक्स नंबर जिनका सेंटर से डिस्टेंस क्या है आर। तो ये तो हमारे पास सिंपल वाली इसकी रिप्रेजेंटेशन हो जाती है। तो पैरामीट्रिक के लिए हम क्या करते हैं, तो सपोज कर लेते हैं कि जो ये मेरे पास पॉइंट है ये एंगल फॉर्म कर रहा है हमारे पास थीटा। तो अगर ये थीटा एंगल फॉर्म कर रहा है तो जो पॉइंट है ये हो जाता है हमारे पास r e raise to power iota theta. तो that means अगर हम थीटा लेते हैं एक पैरामीटर जो वेरी करेगा हमारे पास टू पाई से ज़ीरो तक, तो जो हमारे पास जेड कर्व बनेगी वो बन जाती है हमारे पास r e raise to power iota theta. तो बेसिकली ये हमने क्या कर दिया कि एक हमारे पास कोई भी एक कर्व थी उसको हमने उसकी पैरामीट्रिक फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया। तो ये थी हमारे पास पहले वाली कर्व। अब दूसरा क्या हो सकता है कि जब भी हम एक सर्कल लेंगे तो वो एवरी टाइम नेसेसरी नहीं होता कि वो क्या हो हमारे पास एक तरह से वो जिसका सेंटर ओरिजिन पे ही लाई करे। तो मान लेते हैं कि ये कोई सर्कल है, ठीक है, अब उसका सेंटर जो है हमारे पास वो इस जेड नोट पॉइंट पे लाई कर रहा है और हमने यहाँ से एक सर्कल ले लिया जिसका जो रेडियस रहेगा वो आर रहेगा। ओके, तो अब इसकी रिप्रेजेंटेशन क्या रहेगी हमारे पास, z माइनस जेड नॉट, इसकी ये रिप्रेजेंटेशन रहेगी। अब इसको पैरामीट्रिक में कन्वर्ट करने के लिए मैं क्या करता हूँ, z माइनस जेड नॉट को w पुट कर देते हैं। तो यहाँ से w is equal to r आ जाएगा और यहाँ से w की जो पैरामीट्रिक रिप्रेजेंटेशन जैसे हमने ऊपर निकाली थी वो आ जाएगी आपके पास r e raise to power iota theta और w की वैल्यू आ जाएगी z minus z naught is equal to r e raise to power iota theta. तो यहाँ से z की वैल्यू आ गई आपके पास z naught plus r e raise to power iota theta. Okay, तो that means अगर हमारे पास सेंटर उसका ज़ीरो है तो उसकी जो पैरामीट्रिक रिप्रेजेंटेशन रहेगी वो हमारे पास ये रहेगी। अगर उसका सेंटर हमारे पास कोई दूसरा पॉइंट है जेड नोट है तो उसकी जो पैरामीट्रिक रिप्रेजेंटेशन रहेगी हमारे पास वो इस तरह से रहने वाली है। ओके, तो इस पर अब हम एक क्वेश्चन करेंगे जिससे आपको इसका यूज़ है वो अच्छे से समझ में आएगा।
तो अब कुछ एग्जांपल्स देखें, जैसे कि हमारे पास मान लीजिए एक सर्कल गिवन है मोड जेड, जिसका रेडियस आपको पाँच गिवन है, ओके। तो अगर हम इसकी पैरामीट्रिक रिप्रेजेंटेशन देखें तो वो क्या रहेगी कि वो एंगल थीटा जो हमारे पास टू पाई से ग्रेटर देन ज़ीरो में लाई कर रहा है, और जो z आ जाएगा आपके पास वो आ जाएगा five e raise to power iota theta, okay. अब दूसरे वाला आ जाता है कि अगर सर्कल हमारे पास इस तरह का गिवन है, अब उसका सेंटर जो हमको गिवन है वो टू गिवन है, तो यहाँ से z जो आ जाएगा आपके पास वो आ जाएगा two plus three e raise to power iota theta, और जो थीटा की वैल्यू होती है हमारे पास वो इस तरह से लाई करेगी, ठीक है। तो अब देखिए कभी-कभी क्या होता है कि हमको जो contour integration निकालना होता है वो पूरी की पूरी कर्व का निकालना होता है। इसकी डायरेक्शंस जो रहती हैं हमारे पास वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती हैं, ठीक है। जैसे कि हम एक आ, इसी सर्कल की बात करते हैं, ये वाले सर्कल की। तो मान लीजिए ये मेरे पास एक सेंटर है और ये रहा हमारा एक सर्कल, ओके। अब मान लीजिए अगर आपको इसका जो contour integral है वो आपका स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पर है, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट आपका यहाँ पर है तो वो शुरू हुआ। अब ये हमारे पास उसका एक स्टार्टिंग पॉइंट है, अगर ये स्टार्टिंग पॉइंट रहेगा और यहाँ ही यही हम क्या कर रहे हैं, एंड कर रहे हैं, मतलब कि पूरी यही एक क्लोज्ड पाथ के लोंग हम निकाल रहे हैं। इसका स्टार्टिंग पॉइंट जैसे हमने स्टार्ट किया यहाँ से लेकर और हमने जो contour integral है वो उसी पॉइंट पे ख़त्म कर दिया, ठीक है। तब तो जो हमारे पास थीटा रहेगा उसकी जो रेंज रहेगी वो रहेगी टू पाई ज़ीरो तक, क्योंकि जो ये एंगल रहेगा हमारे पास वो पूरा कवर करेगा zero to two pi, okay. But अगर कभी-कभी क्या होता है कि वो हमसे सेमी सर्कल के बारे में बोल देते हैं कि हमको सेमी सर्कल के लॉन्ग निकालना है, तो उसके लिए देखिए मान लीजिए ये हमारे पास उसका स्टार्टिंग पॉइंट है और हमने इस तरह से इसका जो इंटेग्रल है वो सिर्फ इस पोजीशन तक निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो एंगल रहेगा हमारे पास पॉइंट का स्टार्टिंग पॉइंट वो रहेगा आपके पास ज़ीरो और यहाँ पर रहेगा आपके पास पाई। तो उस केस में हम जो पैरामीटर थीटा की वैल्यू लेंगे वो ज़ीरो टू पाई लेंगे, ओके। अब कभी-कभी क्या होता है, अगर मान लीजिए अब की बार जो स्टार्टिंग पॉइंट है मेरे पास वो यहाँ है और जो उसका टर्मिनल पॉइंट है हमारे पास एंडिंग पॉइंट है वो इस पोजीशन पे है, इसके लॉन्ग निकाल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास उसका स्टार्टिंग पॉइंट होगा और यहाँ पर जो आपका एंगल फॉर्म होगा वो होगा पाई, और इस पोजीशन पे आपका जो एंगल फॉर्म होगा वो होगा टू पाई। तो उस केस में हम जो एंगल्स की वैल्यू है वो कुछ इस तरह से लेंगे। अब कुछ और एग्जांपल्स कर लेते हैं।
अब मान लीजिए जो उसने कम्प्लेक्स कर्व लेने के लिए बोला है वो यहाँ से यहाँ तक बोला है कि इस पाथ के लोग आपको निकालना है, ठीक है। तो इस पाथ के लोग क्या होगा कि ये हमारे पास स्टार्टिंग पॉइंट है, तो इसमें हमारे पास थीटा की जो वैल्यू रहेगी वो रहेगी पाई बाई टू, और इस पॉइंट पे उसकी जो वैल्यू रहने वाली है वो रहने वाली है थ्री पाई बाई टू। तो इस केस में हम ये लेंगे। अब उसके अलावा देखिए कभी-कभी अगर हम अपनी डायरेक्शन को चेंज कर दें, अगर हम अपनी डायरेक्शन को चेंज कर देते हैं, अब ये है हमारे पास स्टार्टिंग पॉइंट है और हमको इस डायरेक्शन में आना है, दैट इज़ अब हम क्लॉकवाइज निकाल रहे हैं उसका इंटीग्रल। तो इसमें हमारे पास क्या हो जाएगा कि अब ये हमारे पास स्टार्टिंग पॉइंट है, दैट मीन्स पाई, और एंडिंग पॉइंट क्या है ज़ीरो। तो दैट मीन्स अब की बार जो वैल्यू रहेगी मेरे पास थीटा की वो इस तरह की रहेगी, मतलब हमको जो इंटीग्रल है वो अब की बार पाई टू ज़ीरो करेंगे। अब अगर हमारे पास इस तरह से होता तो उसका जो इंटीग्रल था वो हमने ज़ीरो टू पाई करना था। ओके, तो ये बातें आपको डायरेक्शंस कैसे लेनी है, क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज है, तो ये सभी बातें आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। अब एक और कर लेते हैं, जैसे कि ये दिया हुआ है तो यहाँ से लेकर वो एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है, ठीक है। तो इस पॉइंट पे हमारे पास क्या हो जाएगा, अब हम नेगेटिव एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो जो ये पॉइंट की डायरेक्शन रहेगी हमारे पास थीटा वो रह जाएगा हमारे पास टू पाई। यहाँ से मतलब कि हम स्टार्ट करना स्टार्ट करेंगे, हमारा जो स्टार्टिंग पॉइंट ये रहेगा दैट इज़ टू पाई, और जो एंडिंग पॉइंट रहेगा हमारे पास वो ये रहेगा दैट इज़ पाई, ठीक है। तो इन बातों का हमको अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है, कि हम उसकी डायरेक्शन कैसे लेनी है एंगल्स के बीच में, ओके, वरना जो ये क्वेश्चन है वो हमारा गलत हो सकता है, ठीक है। तो होप सो आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ आई होंगी, और इसी के बेसिस पे ऊपर हम जो है एक क्वेश्चन करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, जिससे आपको इन चीज़ों का यूज़ है वो अच्छे से समझ में आएगा।